नमस्कार किसान भाईयों आज मैं स्वयाबीन के बीज के उत्पादन के छेतर में फसल की रोगिंग के बारे में चर्चा करूंगी जैसे रोगिंग क्या होती है इसे क्यू करना जरूरी है और रोगिंग सही तरीके से करने के लिए हमें क्या जानकारी जरूरी है सबसे पहले हमें ये समझना है कि रोगिंग क्या है बीज उत्पादन की खेट में अवांचनिय पौधे जैसे आपने जिस किस्म की बुआई की है उस किस्म के अलावा कोई और किस्म के पौधे उपस्थित हैं जिसे ऑफ टाइप कहा जाता है उन पौधों को खेट से निकाल कर भाहर फेकना ही रोगिंग कहलाता है अब सवाल उठता है कि रोगिंग करना क्यों जरूरी है किसी भी बीज उत्पादन कारेक्रम में गुनवत्ता पूर्ण बीज उत्पादन करने के लिए बीज का अनुवआन्सिक एवं भौतिक उरूप से सुध होना अति अनिवार है बीज लोट में मिक्स्चर या एक किसम में दूसरे किसम के बीज की मिस्रन से उससे उत्पादन होने वाले बीज सुध बीज नहीं माने जाते और बीज प्रमानी करन के समय उस बीज लोट के GOT टेस्टिंग फेल हो जाने की संभावना रहती है किसी भी किस्म की पूर्ण उत्पादक्ता प्राप्त करने के लिए उसके बीज को अनुवानसिक एवं भौतिक रूप से पूर्णता सुध होना अति आवशक है इसलिए बीज उत्पादन से जुड़े हुए किसान भाईयों को रोगिंग अवस्थी ही करना चाहिए सोयबीन में रोगिंग मुख्यता दो बार की जाती है पहले चरण की रोगिंग फूल आने पर की जाती है और दूसरी चरण की रोगिंग फसल पकने की अवस्था में की जाती है रोगिंग हुए तो दो बाते बहुत ही महत्वपूर्ण है एक सही समय पर रोगिंग करना और दूसरा बीज उत्पादन के जाने वाले किस्म के लक्षनों की सटिक जानकारी का होना